जय हिंद दोस्तों, स्क्रीन पर जो वीडियो चल रहा है ये dahisar toll naka के आसपास का है और कहीं ना कहीं dahisar toll naka की वजह से जो ट्रैफिक होती है, इसकी वजह से मीरा भाईंदर की जनता को सालों से परेशानी होते आ रही है। बीच में कई बातचीत चल रही थी कि ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, मिनिस्टर द्वारा मीटिंग भी ली गई थी dahisar toll naka की वजह से जो ट्रैफिक होती है उस इशू को सॉल्व करने की, लेकिन अभी भी dahisar toll naka के पास ट्रैफिक आपको मिलेगी ही। इसके साथ साथ मैं आपको एक चीज़ ज़रूर याद दिलाना चाहूँगा, dahisar toll naka हटाना ये चुनाव का एक, मैं कह सकता हूँ कि एक बहुत डेकोरेटेड मुद्दा है। यानी जो घोषणा पत्र रहता है उसमें आपको ये ज़रूर सुनने मिलेगा कि dahisar toll naka को हटाया जाएगा। बहुत सारे चुनाव आए, बहुत सारे चुनाव में ये कहा गया कि dahisar toll naka को हटाया जाएगा, लेकिन अभी तक dahisar toll naka वैसे का वैसे ही है और कहीं ना कहीं उसकी वजह से जो ट्रैफिक होती है, जो परेशानी होती है जनता को, अभी भी फेस करनी पड़ रही है। dahisar toll naka की वजह से जो परेशानी है वो आप सबको पता ही होगी, लेकिन फिर भी मैं आपको बता देता हूँ। एक तो ट्रैफिक, दूसरी तो आपको अगर समझो कि मीरा भाईंदर से बोरीवली साइड जाना है तो पेट्रोल का पैसा तो अलग रहता ही है, उसके बाद आपको वहाँ टोल भी देना है। तो कहीं ना कहीं ऐसी बहुत सारी परेशानी है जिस जिसकी वजह से लोग dahisar toll naka से परेशान है। चुनाव आ रहा है MBMC का, मीरा भाईंदर महानगर पालिका का, मेरे ख्याल से चार पाँच महीने के बाद ही है चुनाव। ये तो अनुमान मैं लगा ही सकता हूँ उस समय भी dahisar toll nake का मुद्दा उठेगा और ये ज़रूर कहा जाएगा कि इस दहिसर टोल नाके को हटाया जाएगा। अब पता नहीं कब तक ये कहा जाएगा कि dahisar toll naka हटेगा और कब तक जनता को, मीरा भाईंदर की जनता को स्पेशली उस dahisar toll naka की वजह से परेशानी का सामना करना पड़ेगा। अंत में मैं बस आप सबसे यही कहूँगा, भगवान ईश्वर गॉड अल्लाह आप सबको सलामत रखे, आप सब अपना ख्याल रखें, सभी को दुआओं में याद रखें। Thank you so much.